दोस्तों आप सभी से जानते हैं कि हमारे कैप राउंड का जो सबसे पहला प्रोसेस यानी हमारा जो रजिस्ट्रेशन करना होता है उसका जो प्रोसेस है वो शुरू हो चुका है और ऑलरेडी हमने जो है डिटेल वीडियो जो है बनाकर पोस्ट कर दी कि किस तरह से आपको रजिस्ट्रेशन फॉर्म क्या फिल क्या करना चाहिए। अब यहाँ पे सवाल यह उठता है कि सर अब रजिस्ट्रेशन जब हम कर रहे हैं तो वेरिफिकेशन के लिए हमारे दो मेथड्स आते हैं, एक आ रहा है आपका physical SCRUTINYMHT और एक आ रहा है आपका e scrutiny. तो हमें उसका प्रोसेस क्या होता है और हमें दोनों में से क्या चुनना चाहिए, ये यहाँ पे क्या बात आ रही है। तो सबसे पहली चीज अगर मैं बात करूँ तो सबसे पहले मैं प्रोसेस की बात करूँ, physical SCRUTINYMHT और e scrutiny के बारे में बात करूँ, ठीक है। तो सबसे पहले मैं e scrutiny की अगर मैं बात करूँ तो e scrutiny मतलब होता है क्या है? e scrutiny basically एक ऐसा तरीका है जहां पर जो स्टूडेंट होता है उसको आपके एफसी सेंटर विजिट नहीं करना पड़ता document verification के लिए। अगर वो e scrutiny method choose करता है तो ऑनलाइन ही उसकी वेरिफिकेशन क्या हो जाती है। और अगर किसी भी तरीके से, अगर किसी भी एंगल से अगर उसके फॉर्म फिलिंग में अगर कुछ एरर दिखाई दे रहा है, जो डाटा मैच नहीं कर रहा है, या फिर अगर मैं बात करूँ कुछ डॉक्यूमेंट्स का एरर दिख रहा है, तो वहां पे मैं आपको बता देना चाहता हूं कि वो जो एरर होंगे वो सारी सारी की जो चीज़ें उसकी जो लॉगिन आईडी होगी उस लॉगिन आईडी में उसको क्या अवेलेबल क्या करवा दिया जाएगा। वहां पे उसको एक मौका दिया जाएगा कि उसको बता दिया जाएगा कि भाई आपके रजिस्ट्रेशन में डॉक्यूमेंट्स में आपकी ये ये चीज़ें क्या गलत है, ठीक है। तो वहां पे स्टूडेंट को एक ऑप्शन रहेगा कि वो क्या कर सकता है, उस चीज़ों को रिप्लेस करके फिर से अपना फॉर्म क्या एडिट करके फिर वापस से सबमिट क्या कर सकता है आपके ई वेरिफिकेशन के लिए, e scrutiny के लिए। अब एक बार जब उसकी सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी तो वहां पे ऑनलाइन ही उसको एक्नॉलेजमेंट मिल जाएगा, ठीक है, आपके सीईटी के साइट पे। अब यहाँ पे अगर मैं बात करूँ, जब हम बात करते हैं किसके लिए, आपके physical SCRUTINYMHT के लिए। जब मैं physical SCRUTINYMHT की बात करता हूँ तो physical SCRUTINYMHT में बेसिकली होता क्या है, एक ऐसा जरिया जहां पे स्टूडेंट को जो होता है वो आपके नज़दीकी जो एफसी सेंटर होगा वहां विजिट करना पड़ेगा। अब देखो यहाँ पे एक जो बहुत अच्छी चीज़ यहाँ पे देखने मिली है कि अब जो स्टूडेंट्स को है ऑप्शन यहाँ पे मिल रहा है कि वह क्या कर सकते हैं, वह अपने हिसाब से टाइम स्लॉट चूज कर सकते हैं, ठीक है, जो अवेलेबल टाइम स्लॉट्स रहेंगे उसमें से अपने कन्वीनियंस के हिसाब से टाइम स्लॉट चूज कर सकते हैं। अब जो भी कॉलेजेस अवेलेबल हैं उन कॉलेज में से किसी भी कॉलेज में जाके वो क्या अपना document verification क्या करवा सकते हैं दोस्तों। अब यहाँ पे फायदा ये होता है कि जहाँ पे e scrutiny के लिए आपको एक पर्टिकुलर टाइम के लिए वेट करना पड़ेगा, आपको बार बार चेक करना पड़ेगा कि कहीं कुछ एरर तो नहीं आ रहा, कहीं कोई मिस्टेक तो नहीं हो गया। वहीं पे physical SCRUTINYMHT में कैसा होता है कि आप डॉक्यूमेंट्स लेके जा रहे हो, अगर कुछ प्रॉब्लम आ रहा है, कुछ एरर है, तो आपको ऑन the spot चीज़ें पता चल जाती है कि यहाँ पे मैंने ये चीज़ें गलत भरी है, यहाँ पे मुझे ये चीज़ करेक्ट करनी है, तो आपका जो प्रोसीजर होता है वो थोड़ा सा और ज़्यादा फास्ट क्या हो जाता है, ठीक है। तो देखो दोनों ही चीज़ें अगर मैं बात करूँ अपने आप में आप जगह सही है। अगर आप बहुत दूर रहते हो, आपके एफसी सेंटर आपके नज़दीक कोई भी अवेलेबल एफसी सेंटर नहीं है, तो आप e scrutiny के लिए जा सकते हैं। लेकिन अगर आपकी नज़दीकी एफसी सेंटर अवेलेबल है, अलॉटेड है, तो मेरा सजेशन रहेगा कि आप थोड़ा सा मेहनत करके आप वहाँ पे विजिट कर लो, क्योंकि अगर हो सकता है कि किसी भी रीज़न की वजह से आपके फॉर्म में या फिर रजिस्ट्रेशन करते टाइम आपसे कुछ गलती हो गई या फिर आपके डॉक्यूमेंट्स में कुछ कमी आए, तो वहाँ पर आपको तुरंत पता चल जाएगा, जिससे आपको क्या है उस चीज़ को जल्द से जल्द क्या सुधार क्या सकते हो। यहाँ पे मैंने पूरी आपको जानकारी दे दी है दोस्तों, और फिर भी अगर मन में कुछ भी डाउट है please do let me know in the comment section, हम आपके लिए और भी वीडियो क्या लेकर हाजिर हो जाएंगे। तो मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए घर पर रहो, सुरक्षित अपना ध्यान रखना दोस्तों। जय हिंद दोस्तों।